This is NDTV, and you're watching NDTV Profit.
नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज पचौरी और आज हम बात करेंगे Pramod Bhasin से, जो कि हिंदुस्तान में पायनियर रह चुके हैं ICT हमारी जो industry, Information Technology industry जो है उसमें, और अब नए अवतार में वो आने वाले हैं, लेकिन अभी भी वो एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन हैं Genpact के, जो पैंतालीस हज़ार हमारे जो नौजवान हैं मुल्क के, उसमें बड़े प्राइड के साथ उसमें काम करते हैं। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये इलाका है और इनसे हम ये बात करेंगे कि हमारी अब तक की जो IT industry है या ICT industry है, जिसमें कम्युनिकेशन को अगर हम जोड़ लें, उसने हिंदुस्तान को क्या योगदान दिया है और इसको हम आगे देश के विकास के लिए और देश में जो प्रगति है उसको बढ़ाने के लिए कैसे इसका इस्तेमाल नौजवानों को लेकर के कर सकते हैं। मेरे ख्याल में ये कुल अगर देखा जाए है, काफ़ी बड़ा टॉपिक है।
काफ़ी बड़ा टॉपिक <laughs>
तो शुरुआत हम कहाँ से शुरुआत हम करते हैं ICT industry से ही कि पिछले 20 साल में हिंदुस्तान में अगर किसी industry ने जो देश का झंडा गाड़ा है तो वो ये industry है।
जी।
और आज से कोई 20 साल पहले आप व्हाइट हाउस में फ़ोन करें कि मैं हिंदुस्तान से पत्रकार हूँ तो आपका फ़ोन का जवाब भी नहीं आता था, और अब वो आपको जवाब देते हैं और आपको बुलाते हैं व्हाइट हाउस में अगर उनके पास में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने को होती है।
जी।
ICT sector इस समय देखें, साबिर मीडिया पिछले साल के आंकड़े हैं, तो इसमें IT BPO जिससे कि आपका लेना देना रहा है ज़िंदगी भर, पायनियर रहे हैं आप BPO industry के, 53 बिलियन है। डोमेस्टिक IT BPO कोई 26 बिलियन के आसपास है, जो कि बहुत बड़ी बात है, क्योंकि लग रहा था कि हम सिर्फ एक्सपोर्ट पे जिएंगे, लेकिन वो दिखाई दे रहा है कि हमारे मुल्क में भी काम हो रहा है।
जी।
टेलीकॉम इक्विपमेंट देखा जाए तो 29 बिलियन के आसपास है, टेलीकॉम सर्विस जो है वो 24 बिलियन के आसपास है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये अब हमारे पूरी इकोनॉमी का कोई 11 परसेंट है, जो कि बहुत बड़ा अचीवमेंट है उस industry के लिए जो कि सिर्फ 20 साल पुरानी है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आगे इसमें अगर देखें तो हम ये पाएंगे कि जीडीपी का इस समय क्या हाल है हमारी का, और ये फाइनेंस मिनिस्ट्री मीडिया। एग्रीकल्चर इस समय हमारे मुल्क में कोई साढ़े चौदह फीसदी है, मैन्युफैक्चरिंग साढ़े अट्ठाईस फीसदी है, ICT ग्यारह फीसदी है। अब आप समझ सकते हैं कि एग्रीकल्चर जो कि इतना बड़ा, भारत एक कृषि प्रधान देश है, ये स्कूल में हम पढ़ा करते थे, और उसके हिसाब से देखें तो एग्रीकल्चर जो है वो उसका छोटा हो गया है। सर्विसेज कोई पैंतालीस फीसदी से छियालीस फीसदी के आसपास इसमें आता है। ICT industry में देखा जाए अगर तो आप क्या समझते हैं कि हमारा जो ग्रोथ पाथ है उसमें अगर हम फैक्ट्स को और फिगर्स को छोड़ भी दें, मेंटली, साइकोलॉजिकली कितना बड़ा उसमें योगदान है?
जी। हम्म हम्म। जी, मैं मैं थोड़ा बायस्ड हूँ इस चीज़ में तो मुझे माफ़ करिएगा, पर मेरा तो ये ख्याल है कि ICT industry का सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल रहा है India की ग्रोथ में। अगर आप India के ग्रोथ नंबर्स देखेंगे तो 25 परसेंट जो इसमें से ग्रोथ है, पौना हिस्सा ICT industry के कारण है, सीधा ये। उसके अलावा बहुत कुछ किया है ICT industry ने। देखिए, जहाँ जहाँ हम गए हैं उन शहरों को हमने बदल दिया, हमारी industry ने बदल दिया। आप गुड़गांव में जाएं, पूरा गुड़गांव ही बदल गया हमारी industry के कारण। बैंगलोर में जाएं, हैदराबाद में जाएं, नोएडा में जाएं, पूना में जाएं, जयपुर में जाएं। और अब जैसे हम बढ़ रहे हैं और टीयर टू, टीयर थ्री सिटीज़ में जा रहे हैं, हम वहाँ भी ऐसा ही बदलाव ला सकते हैं। और ये बदलाव आता क्यों है? इसका आसान जवाब बड़ा आसान है। हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो ज़्यादातर यंग एम्प्लॉयज़ हैं, 20, 25, 24, 27 साल तक होते हैं। उनको ना सेविंग्स की परवाह है, वो एजुकेटेड हैं, एम्बिशियस हैं, कॉन्फिडेंट हैं। और ये कॉन्फिडेंस से वो और अपने बिजनेस शुरू करते हैं, वो बड़े एम्बिशियस रहते हैं, उनको एम्बिशन के कारण काम बहुत करते हैं, बड़े मज़े से करते हैं, शौक से करते हैं। और ये जो कॉन्फिडेंस है ये India को वर्ल्ड स्टेज पे ले आई है। और वर्ल्ड स्टेज पे अब देखिए, हमारे ऑफिस से हम सारी दुनिया को कनेक्ट करते हैं और इस कनेक्शन से ये सारे कस्टमर्स India आते हैं। India आके वो और भी सोचते हैं कि वो और भी इन्वेस्ट करें India में, सिर्फ हमें बिजनेस ना दें, वो अपने प्लांट्स खोल रहे हैं, फैक्ट्रीज खोल रहे हैं। और इस कारण ये जो इसके रिपल इफेक्ट जो है ICT का,
25 साल की उम्र में अगर एक लड़का या लड़की अपना मकान खरीद लेता है तो उसका जो असर है वो पूरा जो उसकी अर्थव्यवस्था है उसके आसपास पड़ता है।
जी, आसपास पड़ती है जी। और हमारा एक जो एम्प्लॉय होता है उसके कारण चार और लोगों को employment मिलती है India में, या ड्राइवर्स या केटरर्स या ऑफिस या इंफ्रास्ट्रक्चर या घर वालों या रियल एस्टेट, किसी ना किसी चीज़ पे असर पड़ती रहती है। स्टोर्स, रेस्टोरेंट्स, क्लब्स, ये सारी इकॉनमी फैलती है। और ये शुरू हुआ है और आजकल भी हो रहा है हमारी industry के कारण।
NDTV's cricket app, Android and iPhone. Fastest scorecard, special analysis, and much more. Download free. ndtv.com slash apps.